हेलो फ्रेंड्स, बिजन अकेडमी वेलकम्स यू, मैसेल प्रसान सर, तोड़े वी विल डिसकस अबाउट एनिमल्स, हैविटेट एंड अडाप्टेशन, आज का जो टॉपिक है एनिमल, उनके हैविटेट और अडाप्टेशन के बारे में है, तो इस वीडियो में मैं सिर्फ हैविटेट को ही समझाओंगा, इसके बारे में हम लोग डिसकस करेंगे, ठीक है, अडाप्टेशन के बारे में नेक्स वीडियो में, तो इस वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आपको बता दो, जो लोगों ने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्स सब्सक्राइब कर लेजिए, अब में फ्रेंट को भी बूले, सब्सक्राइब को कर लेए, ठीक है, और चलिए, पहले हम लोग एक वीडियो देखते हैं, उसके बाद में आगे डिसकस करेंगे, प्लीज सब्सक्राइब कर लेखते हैं, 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 प्लीज सब्सक्राइब कर आपने वीडियो एंज्या किया होगा तो चलिए अब यहां पर आजाते हैं यहां पर आपको दिख रहा होगा एक कैमल बना है नमबर टू पर डॉल्फिन है नमबर त्री पर क्या है पोलर बियर और नमबर फोर पर टाइगर है न तो यहां पर आपको यह टेबल दे रखी होगी बुक में तो पहले में यहां पर एनिमल का नेम लिखना नमबर बन पर क् तो इस तरह से आपको भढ़ लेना है है तो हैविटीट क्या होता है तो आपने जैसे पहला वीडियो देखा था कैमल कहा गूम रहा था डिजर्ट में न तो एन एरिया वेर अपर्टिकुलर एनिमल नेच्रल लिफ इस काल्ड हैविटेट वह एरिया जहां पर कोई एनिमल प्राकर्टिव रूप्स रहता है उसे उ गूम रहा था और डॉल्फिन सी में गूम है तो पाई हो जाता है एनिमल ढरशा है यही वाटर फूप्स हैं यहाटर प्रदर्च कोई और shelter तो the home of animals is found within its habitat तो जो animals का घर होता है वो उसी habitat में पाया जाता है For example, a lion's home is den and the forest is its habitat लाइन तो den में रहता है लेकर den होती कहा है वही forest में होती है तो forest उसका habitat हो जाएगा There are different type of habitats on the earth आर्थ पे बहुत तरह के habitat होते हैं है ना कौन-कौन से forest, desert, polar region, mountains, oceans and fresh water फ्रेश वार्टर में क्या-क्या आयता है river आती, lake आती है और ponds आती है Now let us learn a little about each of them चलो थोड़ थोड़ इसके बारे में पढ़ लेते हैं forest, jungle, forest के नाम से उनके जंगल याता आता है A forest is a large area that is covered with tree and plants Forest एक बहुत बड़ा area होता है जो plants से और trees से covered रहता है Forest provide shelter to a large variety of animals जो forest होता है बहुत से animals के लिए shelter provide करवाता है यानि छाया provide करवाता है जहां वो रह सके Animals such as loin, tiger, bears and bats live in forest caves कुछ animal जैसे loin है, tiger है, bear है, bear मतलब चमगादर है ये जंगलों में गुफाओं में रहते हैं Many forest animals live on tree कुछ ऐसे animals भी होते हैं जो पेडों पे रहते हैं जैसे monkey and different type of birds और कुछ अलग लगता है की चिडिया Several type of insects live on the forest floor कुछ जानबर जो होते हैं वो जंगल में जमीन पर ही रहते हैं Moles, snakes, earthworms and rats live inside burles under the ground उसमें कुछ मोल है, snake है, earthworms, rat है ये बिरो मतलब गड़ा कोद के जमीन के अंदर रहते हैं ठीक है ना अभी वीडियो आपने देखा था अजगर तो पेडों पे लटटा रहता है है ना कुछ साप जो होते हैं जमीन बिल बनाके रहते हैं अब अगला है desert, desert में क्या है desert में ये camel है a desert is a dry often sandy region that receives very little rainfall desert क्या है, बहुत ही रेतिली जमीन होती है जहां पर बहुत कम बरसात होती है it is usually very hot during the day and cold during the night ये दिन में तो बहुत गर्म होते हैं जबकि रात में बहुत ठंडे होते हैं water is hard to find in deserts water बहुत ही musical से मिलता है deserts में camel, rattlesnake and ground squirrels are found in deserts camel है rattlesnake और जमीन पर रहने वाले के लहरी होती है वो desert में पाई जाती है ठीक है अब बात करते हैं किसकी polar region की तो polar region and mountains the earth's polar region Antarctica and Arctic and high mountains are the extremely cold and covered with snow polar region बहुत हैं जो बहुत ठंडे होते हैं और इसके उच्चे पहाड़ जो होते हैं वर्प से डखे रहते हैं polar weir, sea and walrus are found in polar region उनमें कौन-कौन से polar weir है, seal है और walrus है यह polar region में पाई जाते हैं whereas yaks and mountain got are found on mountain याक और mountain यह mountains में पाई जाते हैं याक और mountain boat जो पाड़ों पाई जाते हैं बक्रियां होते हैं यह वर्प में नहीं होते हैं उच उच पाड़ पर मिल जाएंगे लेकिन जहां वर्फिला इलागा है वहां polar weir आपको देखने को मिल जाएंगे है ना चलिए अगला है ocean the ocean is the large continuous body of the salt water that cover two-third of the earth's surface it is the world's largest habitat यह पानी जो होता है ocean का वो लगवग अर्थ के दो तिहाई हिससे पहोता है यानि अर्थ के तीन टुकडे कर दो दो तो तोड़ों पानी पानी पाया जाता है इतना पानी है है मारी अर्थ पे भई तो इट इस डिवाइड इंटू the Pacific Ocean, the Atlantic Ocean, the Indian Ocean, the Arctic Ocean and the Southern Ocean यह इन oceans में डिवाइड है Pacific Ocean में, Atlantic में, Indian Ocean में, Arctic में और Southern Ocean में A large variety of fish are found in the ocean, ocean में बहुत सारी मात्रा में मशलियां पाय जाते हैं तरह तरह की variety उनकी होती है whale, turtle, octopus and jelly fish are also found here, यानि यह जनवर भी यहां पर पाय जाते हैं तो ocean जो होता है, world का largest habitat होता है, तरह तरह की जनवर पाय जाते हैं फिर अगला है, fresh water river, lake and ponds are example of fresh water habitats, river है, lake है, ponds है, यह fresh water habitat के example है some animals can live only in water, कुछ animals के पानी में रहते हैं, जैसे fish है और sharks है some animals can live on both, on land and in water, कुछ animals land में भी रहते हैं और पानी में में रहते हैं उनके examples जैसे amphibians such as frogs, salamanders and reptiles such as alligators frogs है, salamanders है, alligators है, यह पानी में भी रह लेते हैं और जमिन पर भी और turtle भी ऐसा ही है न, जो पानी में भी रहता है और जमिन में भी रहता है ठीक है, तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, adaptation के बारे में हम next वीडियो में सीखेंगे आज से वीडियो कैसा लगा, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बतायेगा ठीक है, हम आपकी कमेंट का वेट करेंगे, ओके, थैंक यूँ झाल